कि सभी को प्यारबरा नमस्कार इंपिरियल एग्रोक्लासिस के ओनलाइन प्रेटफॉर्म पर आपका स्वागत है मेरा नाम है राजकुमार नागर और आज से हम एग्रिकल्चर की सीरीज सबस्क्राइब आपको टोपिक वाइगा इसमें आपके काई सारे क्लियर कर जाएंगे और और कंड़िकल्चर की लगबग सारे की मीघन से एक इसमें जितने आते हैं उनका ट्रिक भी बताए जाएगा की केसे आपको अपने आपको एक्सप्रेस करना और कैंसे आपको आटेंड गणाय क्योंकि कई तरह के तरह के प्रेक एrock 보시면 करेंडे यह में की जैसे कि कल.. और भारत में सबसे ज्यादा कौन सा फल उगाया जाता है अब इसमें कुछ लोगों ने बनाना आंसर दिया था कुछ लोगों ने मेंगो आंसर दिया था लेकिन उसका जो सही आंसर होगा वो होगा मेंगो क्योंकि मेंगो उसमें पूछा वादा उगाया जाता है एरिया ना कि प्रोडक्शन एरिये में आपका मेंगो है और प्रोडक्शन में सबसे ज़्यादा उत्पादन बनाना का है ठीक है तो चलिए आज से हम सुरू करते हैं नई सीरीज आपकी उससे पहले वीडियो को जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा इसको लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन डेली आपको मिल जाएगी आपके चेप्टर वाइज हम आपका क्लियर करवाएंगे इस लेबस को जितने भी दो मेने के अंदर आपका एक्जाम है जेट का तो उसके लिए आप अभी से तयार हो जाएगे और इसके माद्यम से जैसे आप दो मेने के अंदर अंदर इन टोपिक को पढ़के इस लेबस से आप अपने हर कॉम्पिटिटिव एक्जाम्स को क्वालिफाई कर दोगे जोकि ह हम चैप्टर पढ़ाएंगे उसके बाद उस चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन से बनते हैं वह हम आपके लिए डिसकस करेंगे आपको उन questions को बताएंगे, कितना घुमा कि उसमें से question बन सकता है, उतना हम आपके लिए उसमें available करवा देंगे, उसके बार कोई question ही जाएगा, जो चेप्टर आप पढ़ोगे, उसके question answers आपको अच्छे से कराए जाएगे, और हाँ, एक चीज, इस चीज को नोट कर लेना, चीज आपको important लगे, या आपको लगे कि मैं इसको याद नहीं रख सकता, तो आप उसको note कर ले, और फिर उसको future में revise कर ले, और दूसरा, जैसे ही चेप्टर खतम होगा, आपको उस चेप्टर से related question answers करवाए जाएगे, हर question के बाद 10 second का आपको time दिया जाएगा, जिसमें आपको उसको comment section में attend करने है, फिर आपको answers को evaluate किया जाएगा, कितने questions आपने किये, कौन-कौन से answer अगर गलत दे रहे हो तो उसको सही कर ले, लास्ट में एक काम जरूर कर ले, जितने भी question answers आप topic wise करते हो, उनको एक paper copy में note कर ले, ताकि वो आपको दुबारा एक बार पट थोड़ा सा जल्दी जल्दी आपके लिए describe कर देगे, शोट में, ताकि आपको वो चीजें वापस revise हो जाएगी, और इसके बाद आपको ज्यादा यहां से जाके पढ़ने की या ज्यादा हो करने की, बार बार revise करने की जरूत नहीं पढ़ेगी, बस एक बार आप पढ़ो फिर उसके बाद उसको दिन में एक बार revise कर लो, और सामकी जो अगली class होगी उससे पहले 10 या 5 minute में आपका उसको revise करवा दिया जाएगा, ताकि आपको उसके बारे में पूरी information मिल जाएगी, और इस series के माध्यम से आप कोई सभी competition exam हो, agriculture से related, आप उसको आसानी से clear कर सकते ह तो चलिए आईए हम आगे बढ़ते हैं अपने next topic के साथ agriculture, अपना जो पहला topic होगा, वो होगा agriculture, बैसिक एगरी कल्चर, बैसिक एगरी कल्चर में हम सबसे पहले equation उठता है इसमें, हर कोई पूछेगा आप से कि आप agriculture क्यों पढ़ रहे हो, क्या रीजन है आपका कि आप agriculture कर पढ़ाया जारा है आपको आपका date का exam conduct करवाया जारा है, आपको LSG agriculture कर आए जारी, MSC agriculture कर आघी होगा का वहावा प्हारा है, वाट इस धरीलजन पहले क्यों हैं है, क्या चीजले ऐसा क्यूं पर रही है है, अपना टाइम इस चीज को दे रहे हैं, दोसगर दाए रही है वह रिजन है कि एगरिकल्टर को पढ़ाने का तरीका होता है. इगरिकल्टर को पढ़ाने का जो रिजन है वो है डव्लप्मेंट और इंप्रुव्मेंट. मेंट और इंप्रूवमेंट अब डवलप्मेंट और इंप्रूवमेंट दो चीज़े हैं डवलप्मेंट क्या होता है विकास करना और इंप्रूवमेंट क्या होता है नई चीज उसी पुरानी चीज़ को इंप्रूव करना अब आपको यह पता है कि जन्संक्य की द्रश्टी से भारत का विश्व में दूसरा इस्थान है पर्तम इस्थान परेच्छी 2011 के डाटा जन्गर्णा के अनुसार 12 की जन्गर्णा के अनुसार जो भारत की जन्संक्य थी वह 125 करोड थी 125 करोड और 2015-16 के डाटा के अनुसार जन्गर्णा के अनुसार यह बढ़कर 135 करोड हो गई तो इसके बीच में जो वेरियेशन आया कितने साल का अंतर है 12-5 तीन से 4 साल में 10 करोड पोपुलेशन आपकी बढ़ चुकी है तीन से 5 साल में अब जो जो पोपुलेशन बढ़ रही है वैसे वैसे जो रूरल एरियाज है ग्रामीर इलाके यह कनवर्ट हो रहें अर्बन एरियाज में रूरल एरियाज कहां जा रहे हैं अर्बन एज की तरफ पे है तो जो ग्रामीर इलाके हैं वो किसमें परिवर्टित हो रहे रहें शहरी हरा में सहरी सेत्रों में रहे हैं इस अर्बаки को आर्बनाइजेशन भोलते हैं सहरी करण है अब इसमें कि हो हुआ जितने अब हैं कि अट वह आप दूण करशी यूगीजे ब्वहलनी हैं वह इंडस्ट्रिय केम है प्लस जो लोग जनता है जो सहरों की उनके द्वारा अकुपाई की जा रही है उनके द्वारा कब जा रही है और वो लोग करसी के बज़ाए उनमें कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं चाहे वो मकान बना रहे हो चाहे वो प्लांट बना रहे हो कोई नया थर्मल प्लांट खोल रहे हो को फैक् terrorist डाल रहे हैं कुछ भी कर रहे हैं लेकिन और कंवर्डरी इंडस्ट्रियल ल Extremis के उसका सी तइसेक्ट पढ़ रहा है अपने और फैर करी कल्चर पर ढाए to is का सिधा तबढ़ रहा है अपनी जंटा पर कि क्योंकि अबादी बढ़ रही है और अज़ से लेंड कम हो रही है तो इसको फुल्फिल करने के लिए इन दोनों डिमांड को जंगरना और एग्री कल्चर में डवलप्मेंट करने के लिए और इंप्रूमेंट करने के लिए हमें एग्री कल्चर सब्जिक्ट पढ़ाए जाए तो इसके बाद अब हम क्या करेंगे एग्री क इन्फॉरमेशनक से क्टा करेंगे फिर उनको हम एग्रिकल्चर मेंập लाइग करेंगे और फिर उसमें डवलिप्मेंट करके इंपूउट्मेंट करके नई वेराइटी या भाइल्डिंग वेराइटी मेंवेराइटी रिलीज करेंगे उससे आपको जो यह demand future की आने वाले साथों की लोगों की मांग जो है बोजन की वो हम complete कर पाएं वो हम fulfill कर पाएं इस वज़े से इस वज़े से आपको agriculture पढ़ना है मैं friends ऐसे पढ़ते हैं ऐसे आपको concept clear करना है time pass नहीं करना है concept clear करने concept clear किसे होंगे agriculture आया अब आपको क्यों पढ़ना है सबसे परला question ही होगा आपको interview में भी पूछ सकते हैं कि हम क्यों agriculture पढ़ें क्या reason है क्यों पढ़ रहे हो आप agriculture हर किसी से यह question पूछा जाता है आई-एस आई-पीएस से भी यही question पूछते हैं interview में कि आप क्यों आई-एस बनना चाहते हों क्या reason है कि आप आई-एस या आई-पीएस बनना चाहते हैं क्या reason है आपने UPSC चूच किया तो यही reason है कि आप बी-एस सी एग्रिकल्चर एन-एस सी एग्रिकल्चर पीएस डी पोस्ट पीएस डी जो भी आप करना चाहो साइंटिस्ट वगेरा जो भी हो आप इसके माद्यम से बन सकते हैं कि रही बात आपके एक्जामिनेशन की तो इस बार में आपको थोड़ी से इंफोर्मेशन देना चाहूंगा इसके बारे में जो जेट का एक्जामिनेशन है आपका वह कंड़क्ट करवा रही है एग्रिकल्चर युनिवस्टी कोटा करवाएगी और यह आने वाले दो या तीन मेने के अंदर आपका एक्जाम कंड़क्ट करवा देंगे इसकी प्रक्रिया सुरूओ चुकिए फॉर्म की लाजड़ डेट 16 जून थी और आपने मुझे लग रहा है आपने सबने फॉर्म भर दिया है तो आप लोग अप तैयारी में जुड़ जाईए और अच्छे स पढ़ते रही है जुड़े रही है हमारे साथ इस वीडियो के मद्दम से धन्यवाद